दोस्तो आज है 7 Wonder सीरीज का पार्ट नमबर 6 इससे पहले 5 पार्ट हम बना चुके हैं जिसमें The Great Wall of China, Christ the Redeemer, Machu Picchu, Chichen Itza और Roman Colossium का जिक्र हम कर चुके हैं अगर ये वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जाके वीडियो जरूर देखीगा आज हम बात करने वाले हैं ताज महल के बारे में जानेंगे इससे जुड़े हुए 10 important facts को तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों मैं परवीन शर्मा और आप देख रहे हो आपका अपना YouTube चैनल Simple Hindi Fact को तो सबसे पहले बात करते हैं ताज महल का निर्मान किसने तथा कब किया ताज महल को शा जहा ने अपनी पत्नी मुम्ताज महल की मिर्तिव जो 17 जून 1631 कोई थी उसकी कबर को बनाने के लिए किया था यह बारत के उत्र प्रदेश राज्य के आगरा शहर में यमुना नदी के दक्षणी किनारे पर स्थित है जब उसकी पत्नी की मिर्तिव हुई तो वो उसकी चोधवी संतान को जनम दे रही थी जिसका नाम गोहर बेगम था ताज महल का निर्मान 1632 में शुरू हुआ और इसका मकबरा 1643 में पूरा हो गया जबकि आसपास की इमारतें और बगीचों को बनने में 10 साल का समय और लगा था ताज महल में मुम्ताज के साथ साथ साजहा का मकबरा भी स्थित है और साजहां की अन्य पत्नियों यहां तक की उसके पसंदिदा नोकरों का मकबरा भी ताज महल के बाहर मकबरों में दफनाया गया है ताज महल के परीशर में एक मस्जिद और एक गैस्ट हाउस भी है ताज महल का निर्मान आर्किटेक्ट उस्ताज एहमद लाहोरी के मार्क दर्शन में 20,000 से अधिक कारीगरों के दौरा किया गया था उस्ताज एहमद लाहोरी जो ताज महल के मुख्यवास्तुकार थे वो बारत के नहीं थे बल्कि इरान के फारसी थे इसके निर्मान सामगरी के परिवेन के लिए एक हजार से अधिक हाथियों का उपियों किया गया था ताज महल को बनाने के लिए सामान अलग-अलग जगह से मंगवाया गया था जैसे की सफेद संगमर्मर को मकराना राजस्थान से मंगवाया गया था जैस्पर को पंजाब से, जैड और क्रिस्टल को चीन से, फिरोजा को तिब्बत से, लापिस लाजुली को अफगानिस्तान से, नीलम को सिरिलंका से, और कारेलियन को अरब से लाया गया था इसमें 28 प्रकार के कीमती और अर्ध कीमती पत्थरों को सफेद संगमर्मर में जड़ा हुआ था जिनको बिरिटेश सैनिकों ने 1857 में सिपाही विद्रोह के दोरान ताज महल की दिवारों से निकाल लिया था निर्मान स्थल पर संगमर्मर और सामगरियों को ले जाने के लिए 15 किलोमेटर की दूरी पर टैंपेड अर्थ रैंप बनाया गया था जो की 20-30 बैलों की टीम के दोरा विशेश रूप शे निर्मित वैगनों पर ब्लोकों को खीचता था ताज महल पूरा होने के बाद शा जहां को 1658 में उसके बेटे ओरंगजेव ने कैद कर लिया था उसके बाद शा जहां ने अपने अंतिम आठ वर्षों तक ताज महल को अपनी खिड़की से ही देखा था तो अब बात करते हैं इस से जुड़े हुए 10 important facts के बारे में fact number 1 जैसा कि आप जानते हो कुतुम मिनार पूरे संसार में सबसे उची मिनार है लेकिन क्या आप ये जानते हो कि ताज महल कुतुम मिनार से भी उचा है जी हां कुतुम मिनार की उचाई 22.5 मिटर है जबकि ताज महल की उचाई 73 मिटर है फैक्ट नमबर दो ताज महल के आसपास चार मिनारों का निर्मान मुख्य गुम्बंद से दूर किया गया और ये चारों मिनारे सीधी खड़ी होनी की बजाए थोड़ा बाहर की और जुकिवी है क्योंकि अगर कभी बुकम पिया किसी और वज़े से ये मिनारे गिरती हैं तो ये बाहर की तरफ गिरें जिससे मुख्य बाग को कोई नुकसान नहीं हो फैक्ट नमबर तीन क्या आप जानते हैं कि आगरा ताज महल के लिए वास्तविक स्थल नहीं था इससे पहले ताज महल को बुराहनपूर मध्य परदेश में बनाया जाना था जहां मुम्ताज की मिर्त्य हुई थी लेकिन दुरबाग्य से वहाँ परियाप्त रूप में संग मरमर उपस्तित नहीं था इसलिए आगरा में ताज महल के निर्मान का अंतिम निर्ने लिया गया वहाँ पे साजहा ने माहराजा जैसिंग को जमीन के बदले में आगरा के बीच में एक बड़ा सा महल बेट किया था ताज महल को बुरित्य विश्वयुद के दोरान ASI यानि Archaeological Survey of India के दोरा चुपाया गया था यह एक विशाल मचान के साथ कवर किया गया था जिससे यह उपर से देखने पर बास के बंडारन के जैसा परतीत होता था बाद में एक बार फिर इसे 1971 में बारत पाकिस्तान के युद के दोरान चुपाया गया था ऐसा इसलिए किया गया था ताकि दूसरे देशों की वायू शेना इसको पहचान कर नश्ट ने करते फैक्ट नमबर पांच 2008 में एक बांगला देशी फिलम निर्माता ने लगबग 5 करोड 60 लाख एमरेकी डॉलर की लागत से अपने बांगला देश में एक ताज महल का निर्मान किया था ऐसा इसलिए किया ताकि बांगला देश के देशवासी बारत की यात्रा किये बिना ही उस परसिद समारक का आनद ले सके आधोनिक उपकरणों के साथ उन्होंने 5 साल में ही ऐसा ताज महल बना लिया था आपने भी कभी न कभी ये जरूर सुना होगा कि सा जहा ने ताज महल के निर्मान करने के बाद कलाकारों और वास्तुकारों के हाथ काट दिये थे कि वे दोवारा कभी इस तरह का खुबसूरत कर्तब ने दोरा सके आपको बता दूँ ये महज एक मिथ्य है और अभी तक इस बात का कोई भी सुबूत नहीं मिला है फैक्ट नमबर साथ सा जहां ताज महल के सामने महताब गार्डन में एक काले रंग का दूसरा ताज महल बनवाना चाहते थे जो दिखने में एक दम हूब हूँ ताज महल के जैसा हो काला ताज महल सा जहां अपने मकबरे के लिए बनाना चाहते थे हाला कि यह बात भी एक मिथ्य बन के ही रह गई है और अभी तक इस बात का कोई भी वास्तविक सबूत नहीं मिला है ताज महल का परीशर 1653 में बन कर तयार हो गया था और इसे बनाने में उस टाइम लगबग 32 मिलियन यानि 3 करोड 20 लाख रुपे की लागत आई थी उस लागत की अगर 2020 में हम तुल्ला करके देखें तो आज के टाइम में ये लगबग 7,000 करोड होती है ताज महल को 1983 में युनेसको ने विश्व द्रोहर के रूप में इसे शामिल किया था ताज महल को देखने के लिए लगबग 7,8 मिलियन परियटक हर साल आते है बारतिय परियटको के लिए ताज महल की परवेश टिकट 45 रुपे की है सारक देश के नागरिको के लिए 535 की और विदेशी नागरिको के लिए 1,050 रुपे की है और 15 वर्ष से कम उमर के बच्चों के लिए किसी परकार की टिकट नहीं लगती फैक नमबर दस ताज महल कई माइनों में एक अजूबा है इसका रंग आकाश की स्थिति के अनुसार बदलता रहता है सुबह ये हलका गुलाबी दिखता है दिन में सफेद दिखता है और रात में ये हलका नीला दिखता है तो ये थी ताज महल से जुड़ी हुई कुछ जानकारियां, उम्मीद आपको पसंद आई होगी, बने रहे हैं हमारे साथ ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए, धन्यवाद